हाथी प्रित्वी पर सबसे बड़े जमीनी जानवर है और उनकी त्वचा उनके शरीर का सबसे बड़ा अंग है अफ्रीकी हाथियों में इसका वजन 900 किलोग्राम और एशिया हाथियों में 600 किलोग्राम तक हो सकता है हाथी की त्वचा मोटी, जुरीदार और भूरे रंकी होती है ये हाथियों को धूप और चोटों से बचाने में मदद करता है हाथियों की त्वचा भी बहुत समवेदंशील होती है और वे हलका सा स्पर्ष भी महसूस कर सकते हैं आगे बढ़ने से पहले ऐसे ही रोमांचक कंटेंट तथा हमारे एप्स के बारे में अधिक जानने के लिए हमारी अफिशल वेबसाइट factober.com को विजिट करें हम ऐसे ही अलग-अलग विशेव पर डॉक्यमेंटरीज प्रदर्शित करते हैं हमारे आगे आने वाले सभी एपिसोड को सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो बिना किसी देरी के आएए शुरू करते हैं भारत की अंतरिक्ष यात्रा की समयरेखा से हाथी की तवचा तीन परतों से बनी होती है एपिडमिस एपिडमिस तवचा की सबसे बाहरी परत है यह मृत कोशिकाओं से बना होता है जो लगातार बहती रहती है हाथी की तवचा की बाहे तवचा अन्यस तंधारियों की तुलना में अधिक मोटी होती है और इसमें अधिक केराटिन होता है, जो इसे क्षती के प्रती अधिक प्रतिरोधी बनाता है. डमिस डमिस त्वचा की मध्धि परत हैं ये जीवित कोशिकाओं से बना है, जो कोलेजन और इलास्टिन का उत्पादन करते हैं, जो त्वचा को ताकत और लोच प्रदान करते हैं. हाथी की तवचा अन्यस तंधारियों की तुलना में अधिक मोटी होती है और इसमें अधिक रक्त वाहिकाय होती है जो तवचा को ठंडा रखने में मदद करती है हाइपोडमिस हाइपोडमिस त्वचा की सबसे भीत्री परत है ये कोशिकाओं से बना होता है जो हाथी के शरीर को सुरक्षित रखने में मदद करता है हाथी की त्वचा का हाइपोडमिस भी अन्यस तंधारियों की तुलना में मोटा होता है जो हाथी को ठंड से बचाने में मदद करता है हाथी की तवचा के कई कार्य होते हैं जिन में शामिल है थमोगिलेशन हाथी की तवचा हाथी के शरीर के तापमान को नियंतरित करने में मदद करती है मोटी तवचा हाथी के शरीर को बचाने और गर्मी के नुकसान को रोकने में मदद करती है तवचा में जुर्या तवचा के सताक शेत्र को बढ़ाने में भी मदद करती है जो गर्मी को खत्म करने में मदद करती है सुरक्षा, हाथी की त्वचा हाथी को चोटों से बचाने में मदद करती है मोटी त्वचा बहुत अधिक सजा जहल सकती है और यह कटोती और खरोंच को रोकने में मदद कर सकती है त्वचा की जुर्यां भी वार को रोकने में मदद करती है संबाद, हाथी एक दूसरे से संबाद करने के लिए अपनी तवचा का उपयोग करते हैं वे एक दूसरे को अपनी सूंड या पैरो से चू सकते हैं और वे एक दूसरे के खिलाफ रगर भी सकते हैं इससे उन्हें सामाजिक बंधन बनाये रखने और स्नेह दिखाने में मदद मिलती है घ्रान क्रिया हाथी की तवचा में गंध ग्रंथिया होती हैं जो फेरोमोन का उत्पादन करती है ये फेरोमोन हाथियों को एक दूसरे के साथ समवाद करने और उनके क्षेत्र को चिनित करने में मदद करते हैं अवशोशन हाथी की तवचा पानी को अवशोशित कर सकती है जो हाथी को हाइडरेटेड रखने में मदद करती है अब आएए बात करते हैं हाथी की खाल के बारे में कुछ रोचक तत्यों पर हाथी की त्वचा किसी भी जमीनी जानवर की सबसे मोटी त्वचा होती है यह इतना मोटा है कि कुछ थानों पर इसकी मोटाई 4 सेंटीमीटर तक हो सकती है हाथी की तवचा भी बहुत सख्त होती है ये बहुत सी सजाओं का सामना कर सकता है जैसे कांटों से खरोचना या शिकारियों द्वारा काटा जाना हाथी की तवचा भी बहुत समवेदंशील होती है हाथी हलका सा स्पर्ष भी महसूस कर सकते है हाथी की त्वचा बालों से धकी होती है बाल छोटे और विरल है और यह हाथी को गर्म रखने में बहुत प्रभावी नहीं है हाला कि बाल हाथी की त्वचा को धूप और कीडों से बचाने में मदद करते है हाथी की तवचा हाथी की शारीरिक रचना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है ये हाथी को धूप से, चोटों से और शिकारियों से बचाने में मदद करता है ये हाथी को अन्य हाथियों के साथ संबाद करने और उसके क्षेत्र को चिनित करने में भी मदद करता है हाथियों को कई कारकों से खत्रा है जिनमें शामिल है अवैद शिकार हाथी दाद के लिए हाथियों का अवैद शिकार किया जाता है ये हाथियों की आबादी के लिए एक बड़ा खत्रा है परियावास की हानी हाथियों को रहने और घूमने के लिए भूमी के बड़े क्षेत्रों की आवश्यक्ता होती है निवास्थान का नुकसान हाथियों की आबादी के लिए एक बड़ा खत्रा है मनुश्यों के साथ संघर्ष हाथी कभी-कभी मनुश्यों के साथ संघर्ष में आ जाते हैं जैसे कि जब वे फसलों पर हमला करते हैं या मानव बस्तियों में प्रवेश करते हैं इससे हाथीयों की मौत हो सकती है या वे घायल हो सकते हैं सन्बन हाथी की त्वचा सन्बन के प्रती बहुत प्रतिरोधी नहीं होती है। हाथियों को सन्बन का खत्रा होता है, खासकर उच्ची UV विकिरन वाले क्षेत्रों में। हाथियों के संरक्षन के लिए कई चीजे की जा सकती हैं, जिनमें शामिल हैं। अवैद शिकार मनुष्यों के साथ संघर्ष को कम किया जा सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो कृपिया इसे लाइक करें, और भी अधिक मज़ेदार तत्यों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और इसे अपने दोस्तों के साथ शेय करें। एक और अधिक इमसिव अनुभव के लिए हमारी अफिशल वेबसाइट factober.com पर जाए, जहां हिस्ट्री, ट्रावल, नेचर, वाल्ड लाइफ, टेकनोलजी, लाइफस्टाइल के साथ साथ और भी कई इंट्रूस्टिंग चीजों के संदर्ब में आकर्शक कंटेंट मौज चीजों.